प्रदेश सरकार के सवरच्छन में यहाँ पेपर लिख कराने वाले गिरोड चल रहे हैं लाखों रुपिये में एक एक पेपर बेज कर यहाँ के युवाओं का हक मारा जा रहा है करोड़ो करोड़ो रुपिय कमाए जा रहे हैं यह पैसा उनके माली के घुटक उपर तक जाता है पूरी सरकार बरस्टरा चार में डूबी है मेरे नवज़मान मित्राज बहुत बड़ी मात्रा में यहाँ है पेपर लिग रहे हैं उनकी जीदिकी को तबाह करके रख्था है क्या आज जो जार्खन में सरकार चल रही है यह मेरे युवाँ भाई बहनों का बना कर सकती है क्या इन्होंने बेरोजगार युवाओं को बेरोजगारी बत्ता देने का बादा किया था उसे बादा क्या हुआ उस बादे का कुछ बला हुआ क्या बादा पुरा हुआ क्या इन्होंने युवाओं के लिए भए भरती के नाम पर बादा किया था मुझे बताईए बादा पुरा हुआ क्या उन्होंने काम किया क्या कॉंस्टेबल की भरती के नाम पर इतने सारे युवाओं की मौत हो गई युवाओं को गुम्रा करने वाली जेमेम सरकार ने और सम्वेजन सिल्टा की सारी सिवाए तोड़ दे साथ्यों आप याद करिए इनने महिलाओं को हर महिने दो हजार रुप्या चूला भत्ता देने का बादा किया तक नहीं किया था किया तक नहीं किया था क्या वो भत्ता मिला क्या एक चूले भत्ता कहां खो गया उनके चूले ने पड़ा हुआ है जय जोहार मैं हजारी बाग की इस पवित्र धर्ती पर मा भद्रकाली और मा छिद्नमस्तिका के चरणों में प्रणाम करता हूं इस धर्ती ने जन जातिय संस्कृति को संजोया है भगवान बिर्षा मुंडा की प्रणाओं को संजोया है आज गांधी जैनती के पावन अवसर पर मुझे यहां आने का सवभाग यह मिला है स्वतंत्रता अंदोलन के दोरान 1935 में गांधी जी हजारी बाग आये थे बापु के विचार बापु की सिख्षाएं हमारे संकल्पों का हिस्सा है मैं बापु को नमन करता हूँ उन्हें स्रद्धान्जली देता हूँ साथियों इससे पहले 2015 में भी मैं दो अक्तुबर गांधी जेंती के दिन जारखन उत दिन भी दो अक्तुबर को यहां था तब मेरा खूंटी में कारकम था मैंने वहां सोलर रूप्टो पावर प्लान का उद्गार्ण किया था साथियों जारकन के साथ भाजपा का और मेरा अपना एक विशेश रिस्ता बन गया है यह रिस्ता दिल का रिस्ता है साजे सपनों का रिस्ता है इसलिए जारकन मुझे बार बार बुलाता है और मैं भी बार बार दोड़ा चला आता हूँ अभी कुछी दिन पहले मैं जमसेत पुर आया था और उस दिन बारीज पानी आंधी ने भी खोब रुकावटे डाली हेलिकॉप्टर भी नहीं उड़ सका लेकिन मैंने ताय किया था जारकन आकर आप लोगों के दर्शन किये बिना वापिस नहीं जाओंगा मैं सड़क से यात्रा करके अपने लोगों के बीच पहुँच गया जारकन को जनजाती के मेरे साथियों को यहां के नागरिकों को लेकिन आज मैंने कहा कि मैं हवरे के बीच में जाकर के सब के दर्शन करके आऊंगा तो मुझे अभी आपके दर्शन के लिए बीच में आने का आउसर मिला लेकिन उसके बावजुद भी पीचे हज्जारों लोग छुट गए जिनको मैं भी नहीं देख पाया वो भी नहीं देख पाये और यहां से मुझे उनके मुंडे दिखते हैं सारे मैं उन सब की शमा मांगता हूँ कि मैं आप तक आने के बाद भी आप तक नहीं पहुच पाया और इसलिए आपकी शमा चाहता हूँ क्योंकि इतनी बड़ी संख्या में आप दूर दूर तक खड़े हैं यह आपका प्यार यह आपके आशिरवाद मेरे लिए एक बहुत बड़ा अनमोल ख़जाना है साथियों जारखन को सैकड़ो करोड रुपिय की विकास परियोजनाय मिली उस दिन आपने देखा होगा छे नई बंदे भारत ट्रेने यहां से शुरू हुई और आज भी आप सब के बीच आने से पहले अभी मैं 15 मिट पहले एक सरकारी कारकम में 80,000 करोड रुपिय से ज़्यादा की विकास परियोजनाय का लोकारपण और सिलान न्यास करके आया हूँ यह ले लिजे भाई मेरे स्पीजी के लोग इनके पास बच्चे कुछ लेके आये हैं करके ले लिजे अरे ले लिजे भाई हाँ वह मुझे मिल जाएगा अगर आप देना दर्ति आबा जन जातिय ग्राम उतकर्स अभियान एक लव्य मोडल आवसिय विद्ध्याल है मोबाईल मेडिकल यूनिट्स बिजली पानी सोलर एनरजी और ऐसी ही अन्य योजनाएं इन सब का जारखन के लोगों को बहुत बड़ा लाब मिलेगा खास कर इन योजनाओं से यहां के आदिवासी समाज के जीवन में बहुत बड़ा बड़लाव आएगा उन्हें आगे बढ़ाने का मौका मिलेगा मैं एक बार फिर जारखन के सभी लोगों को इन विकास कारियों के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों हमारे देश में आदिवासी जननायों के साथ जैसा अन्याय किया गया वैसा अन्याय दूसरे किसी के साथ नहीं हुआ कॉंग्रेस ने अपने एक परिवार को पहचान दिलाने के लिए देश के कोने कोने में बसे आदिवासी परिवारों की पहचान मिटा दी आजादी की लड़ाई में इतना बड़ा योगदान देने वाले आदिवासी समाज को कॉंग्रेस ने कभी महत्वन नहीं दिया सारी योजनाये एकी परिवार के बेटे बेटी के नाम पर सारी सड़कें सारी इमारतें एक ही परिवार के बेटे बेटी के नाम पर ऐसी परिवारवादी सोच ने देश का बहुत नुक्षान किया आज मुझे गर्व है कि हमारी सरकार आदिवासी नायकों को पूरा सम्मान दिला रही है ये भाजपा है जिसने आदिवासी म्यूजियम बनाने का अभियान शुरू किया है राची में भी भगवान बिर्शा मुंडा को समर्पीत म्यूजियम बना है हमने भगवान बिर्शा मुंडा के जन्मदीन पर जन्जातिय गवरव दिवस मनाने की शुरूआत की है अगले वर्ष हम भगवान बिर्शा मुंडा की एक सो पचासवी जन्टी मनाएंगे इसी कड़ी में आज का भी ये कार्कम समर्पीत है साथियों हम सब प्रेम से बगवान बिर्शा मुंडा को धर्टी आबा कहते हैं आज उनके नाम पर धर्टी आबा जन्जातिय ग्राम उतकर्ष अभियान शुरू हुआ है इस योजना का फोकस है कि जिन भी आदिवाजी भाई बेहनों को अब तक सरकारी योजनाओं का लाब नहीं मिला है उन्हें हर लाब से जोड़ा जाए जन्जातिय इलाकों में सभी के पास आउश्मान काड हो सभी जन्जातिय गाउँ तक सड़क पहुँचे सभी गाउँ में मोबाईल कनेक्टिविटी हो सभी के पास पक्का घर हो गर में नल से जल हो रसोई गैस का कनेक्शन हो ऐसे अनेकों काम इस योजना के तहट किये जाएंगे योजना के तहट आदिवासी भाई बेहनों के लिए ट्राइबल मार्केटिंग सेंटर बनाए जाएंगे यही नहीं धर्ती आबाज जनजातिय गराम उतकर सभियान के तहट आदिवासी भाईंगे काउशल विकास पर भी फोकस होगा हमारे जनजातिय हुआ स्किल्ड हो उन्हें रोजगार के नए नए आउसर मिले यह योजना इसमें बहुत बड़ी मदद करेगी सेचुरेशन की अप्रोच पर चलते हुए सरकार के पंदरा से ज़्यादा मंत्रा लाए एक साथ मिलकर इस अभ्यान पर काम करेंगे और इसका बहुत बड़ा लाब जार्खन के लोगों को होगा आप सब मेरे भाई बहनों को होगा मैं आप सब को दर्ती आबा जनजातिय ग्राम उतकरत अभ्यान की बधाई देता हूँ साथियों आज एक और केंद्र सरकार जार्खन के विकास के लिए दिन रात महनत कर रही है दूसरी और जार्खन सरकार जार्खन के विकास को पट्री से उतारने में लगी है आज जार्खन का बच्चा बच्चा जान चुका है जार्खन के विकास में सबसे बड़ी बाधा कॉंग्रेज जेमेम और आरजेडी का गड़ जोड है जार्खन तभी जाएगा आगे तभी बड़ेगा और आगे जाएगा जब ये सरकार हटेगी जार्खन तभी आगे जाएगा जब यहाँ परिवर्तन होगा इसलिए पूरे जार्खन में परिवर्तन यात्रा का जन आंदोलन चल रहा है ये परिवर्तन यात्रा केवल एक राजनेति की यात्रा नहीं है ये जार्खन के विकास के लिए जन जन के सपनों को पूरा करने के लिए एक संकल्प यात्रा भी है इस यात्रा को जार्खन के लोगों का आशिरवाद मिला है इस यात्रा को जार्खन की माताओं बेहनों का स्ने मिला है इसे समाज के हर वर्क का अपार जन समर्थन मिला है आज से जार्खन में परिवर्तन की शुरुवात हो गई है जार खंड के विकास के लिए परिव्रतन, हर गरीब को घर मिले इसके लिए परिवर्तन, हर गर जल का कनेक्शन मिले इसलिए परिवर्तन, ब्रस्ताचार को खस्प करने के लिए परिवर्तन जल जंगल जमिन की हिफाज़त के लिए परिवर्तन बहन बेटियों की सुरच्छा के लिए परिवर्तन आदिवासी समाथ के अधिकारों के लिए परिवर्तन साथियों बीजेपी वो पार्टी हैं जिसने आप सब के साथ मिलकर जारखन राज्य के सपने को देखा भी उसे पूरा भी किया अटल जी ने सरकार में आते ही शांती और सहमती के साथ जारखन राज्य बनाया था हम जारखन का विकास चाहते थे हम यहां के अधिवासी समाथ के सपनों को पूरा करना चाहते थे लेकिन इन सप्रों को पूरा करने में हमारी लड़ाई किस्से थी आरजेडी जैसी पार्टियों से आरजेडी के लोगों ने जारखन को अपनी लूट का ठिकाना बना रखा था जल जंगल जमिन की खुले आम लूट होती थी इस इलाके कोईनों ने अपराजियों माप्याओं का सेफ हाउस बना रखा था और आरजेडी वालों को दिल्ली से कौन से दे रहा था कॉंग्रेस पार्टी कॉंग्रेस आरजेडी के इस पाप में बराबर की हिस्सेदार थी इसलिए आरजेडी के लोग कहते थे कि जारखन नहीं बनने देंगे और कॉंग्रेस पार्टी ये सुनिश्चित करती थी कि जारखन की मांग कभी पूरी नहों बाईयों बेहनों आज मुझे अपसोज है कि अब जेमेम भी कॉंग्रेस और आरजेडी के रंग में रंग गई है ये पुरानी जेमेम नहीं है आज जेमेम पर कॉंग्रेस के इको सिस्टिम ने कबजा कर लिया है आज जेमेम पर कॉंग्रेस का भूत सवार है बाशा बदली चरीत्र बदला और अब ये जारखन की आत्मा को ही बदलने चले है साथियों आज जेमेम सरकार जारखन के विकास में बड़ी बादा बन गई है कोई कल्पना कर सकता है जल जंगल जमिन के नाम पर आदिवास्यों से वोट लेने वाले लोग ऐसी खुली लूट करेंगे आज प्रदेश सरकार में जमीन के दलालों की तूती बोल रही है आप इनकी हिम्मत देखिये इन्होंने गरीब आदिवास्यों की जमीनों को लूटा इन्होंने सेना तक की जमीन को नहीं छोड़ा जारखन में कोईले की खुली लूट चल रही है ठेके पट्टे के नाम पर बालू की लूट हो रही है जो खनी जारखन के विकात की पूंजी है ये सरकार उसकी भी लूट लगी है ये लोग गरिबों के नाम पर आदिवास्यों के नाम पर योजना ये तो निकालते हैं लेकिन उसका पैसा भी खा जाते हैं अब हुआ आवास योजना मुख्यमंत्री मैया योजना ये सब ब्रस्टा चार का ठिकाना बन गई है प्रदेश सरकार के समरक्षण में प्रदेश सरकार के समरक्षण में यहां पेपर लिख कराने वाले गिरोड चल रहे हैं लाखों रुपिये में एक एक पेपर बेज़ कर यहां के युवाओं का हक मारा जा रहा है करोडों करोडों रुपिये कमाए जा रहे हैं यह पैसा उनके माली के गटक उपर तक जाता है पूरी सरकार बरस्टाचार में डूबी है मेरे नवज़वान मित्राज बहुत बड़ी मात्रा में यहां आए है पेपर लिख रहे हैं उनकी जिदिकी को तबाह करके रखा है कि आज जो जार्खन में सरकार चल रही है यह मेरे युवाब भाई बहनों का बना कर सकती है क्या यह आपका बना कर सकती है क्या साथ्योग केंद्र सरकार की योजनाओं में भी प्रदेश सरकार ब्रस्टाचार करने से पीछे नहीं हट रही है यह गरीब के राशन का पैसा डखार रहे हैं यह गरीब के पानी का पैसा हड़प रहे हैं कि जल जीवन मिशन में प्रस्टाचार कर रहे हैं अरे हमारे देश में तो परंपरा रही है पानी के लिए तो गरीब आदमी भी अपने घर के बार एक पानी का मटका रखता है ताकि आने जाने वाला कोई रागर अगर वो पानी चीट पैसा है तो उसको पानी मिल जाए गरीब आदमी भी पानी पिलाता है यह सरकार कि जल्जिवन मीशन में पानी के काम में प्रस्टाचार कर रही है कि प्रस्टाचार का ऐसा खुला खेल पैसे की ऐसी बंदर बाट यहां कॉंग्रेस के नेताओं के ठिकानों से सैकड़ो करोड बरामज होते है यहां नेताओं के नौकरों के गरों से भी करोड़ों रुपिय पकड़े जाते है मैं इतने सालों बुख्य मंत्री रहा इतने साल प्रदान मंत्री रहा इतने सालों से सालवा निजयनिक जीवन में रहा मैंने कभी अपनी आखों से नोटों के ऐसे डेल ने जेके जो जारकन में चोरी की हुए पैसे पकड़े जा रहा है मैं वो डेल टीवी पर देख रहा जैसे जे-म-म और कॉंग्रिस वाले जार खंड में गोटालों का मेरा थान कराने में लगे हैं मैंने तो सुना है अब जब इनकी बिदाई होने को है तो इनोंने ब्रस्टा चार की स्पीड भी बढ़ा दी है और कहते हैं स्केल भी बढ़ा दिया है मुझे पता चला है पिछले दो हपते में जार खंड में हजारों ट्रांसपर हुए हैं लोग बता रहे हैं इस ट्रांसपर पोस्टिक उद्योग इनका बहुत बड़ा उद्योग है ये ट्रांसपर पोस्टिक के बहाने करोडों रुपिया का खेल ये जे-म-म ने किया है लेकिन मैं इने बताना चाहता हूँ, ये खेल अब ज्यादा दिन नहीं चलने वाला जल्द ही जारगन में सरकार भी बदलेगी और इस लूट का हिसाब भी होगा, पाई पाई का हिसाब होने वाला है साथियों, आज जेमेम को वो लोग चला रहे हैं, जो जारखन की पहचान को बदलना चाहते हैं जारखन की सद्यों पुरानी पहचान को मिट्टी में मिलाना चाहते हैं ये लोग और कॉंग्रेस में बेटे इनके आका जारखन में आदिवासी समाज को अलपसंख्यक बनाना चाहते हैं ये जानते हैं इन्होंने हमेशा आदिवासी समाज को ठगा है इन्होंने कभी भी आदिवास्यों को आगे नहीं बढ़ने दिया है इसलिए सत्ता में बने रहने के लिए लोग जारखन में अपना एक नया वोट बैंक तैयार कर रहे हैं जारखन को बली चड़ा करके ये वोट बैंक का खेल चल रहा है जारखन की विरासत को बली चड़ाना जारखन की अस्पिता को बली चड़ाना ये खतरनाख खेल इनका खेल खतर कितना खतरनाख है ये संधाल प्रगना इसका जीता जागता सबूत है संधाल प्रगना में आदिवासी आबादी लगातार कम हो रही है वहीं दूसरी आबादी गुश पेच्छियों की आबादी लगातार बढ़ रही है देमोग्राफी में इतना तेज बदलाओ आदिवासियों की हिंदुयों की गटती हुई आबादी मैं आप से पूछता हूँ जार खंड में ये बदलाओ आप लोगों को दिख रहा है के नहीं दिख रहा है बंगला देशी गुश पेच्छियों की संख्यात तेजी से बड़ी है के नहीं बड़ी गुश पेच्छियों यहां की जमीनों पर कबजा कर रहे हैं के नहीं कर रहे हैं जारकन की बेटियां आदिवासी समाज की बेटियां इनके निशाने पर है की नहीं है साथियों आप सबको यह खत्रा दिखता है आपको डेमोग्राफी में बदलाव दिखता है लेकिन जारकन सरकार को यह नहीं दिखता है जो यहां के गाउं के इनसान को दिखता है वो सरकार में बैठे लगों को नहीं दिखता है वो यह मानने को तयार ही नहीं है की जारकन में जन संक्या संतुलन बिगड़ रहा है आदिवाच्यों की आबादी गट रही है हालात ये है हाई कोट इस गंबीर मामले पर चिंता जता रहा है लेकिन जेमेम सरकार कोट में हलप नामा दायर करने के गुश पैट से इंकार कर देती है आप मुझे बताईए क्या ये लोग जारकन की पैचान को सुरक्षित रख पाएंगे क्या गुश पैटियों की बढ़ती आबादी आदिवासी समाज की गड़ती संख्या ये जेमेम और कॉंग्रेस की सत्ता की भूक का नतीजा है जेमेम और कॉंग्रेस जारकन के साथ साथ पूरे देश की सुरक्षा से खिलवार कर रहे हैं इसलिए परिवर्तन यात्रा में हर परिवार ने एक नारा दिया जारकन के नागरीकों ने एक संकल्प सुनाया जारकन के हर गाउं से एक दर्द दिखता था एक आह सुनाय देती थी एक बड़ी पीड़ा नजर आती थी और परिवर्तन यात्रा में देखने के बाद एक संकल्प लिया गया है और यह संकल्प है रोटी बेटी माटी हमें इन तीनों को बचाना है यह जारकन के लड़ाई सब्ता पाने की लड़ाई नहीं है यह जारकन के लड़ाई रोटी बेटी और माटी बचाने की लड़ाई है आप सब तयार है यह लड़ाई लड़ी है गर गर लोगों को जगाना है रोटी बचनी चाहिए कि नहीं बचनी चाहिए माटी बचनी चाहिए बेटी बचनी चाहिए कि नहीं बचनी चाहिए रोटी, बेटी, माटी, बचाना है क्नि बचाना है अब जाग ळहा है क्नि जाग न है अब निकल पड़ना है क्नि निकल पड़ना है साथ यो कि यहां कुछी महिनों मैं बीजेपी सरकार बनेगी और मैं जार्खन को गवराँटी देता हो जार्खन मैं जब violent की सरकार बनेगी कि जार्खन में जबabile रिखार कार बनेगी जार्खन में जर्व हमारी शरकार बनेगी रोटी, बेटी, माटी इसकी सुरक्षा से निशित कर दी जाएगी साथियों, जेमेम अब जूठे वादों की बदौलत अपने आपको बचाना चाहती है जिनोंने पांच साल तक जनता का हक्षिना, अब वो चुनाव में बड़े-बड़े वादे करके आपको बरोसा जीतना चाहते हैं आपके आँख में दूल जोकना चाहते हैं, जारखन के लोगों को इन जूठ की दुकान वालों से सावधान रहना है मैं भी इन से पुछना चाहता हूँ, जूठ की नई जलेबिया, ये जूठ की नई जलेबिया परोसने से पहले, अरे जराब पुराना हिसाब तो दे दो इन्होंने बेरोजगार युवाओं को बेरोजगारी बत्ता देने का बादा किया था, उसे बादा क्या हुआ, उस बादे का कुछ बला हुआ क्या, बादा पुरा हुआ क्या, इन्होंने युवाओं के लिए भए भरती के नाम पर वादा किया था मुझे बताईए वादा पुरा हुआ क्या उन्होंने काम किया क्या कॉंस्टेबल की भरती के नाम पर इतने सारे युवाओं की मौत हो गई युवाओं को गुम्रा करने वाली जेमेम सरकार ने और सम्वेजन सिल्टा की सारी सिवाए तोड़ दे कि साथ्यों आप याद करिए इनने महिलाओं को हर महिने दो हजार रुप्या चूला भत्ता देने का बादा किया तक नहीं किया था कि वादा किया तक नहीं किया था क्या वो भत्ता मिला क्या एक चूले भत्ता कहां खो गया उनके चूले में पड़ा हुआ है जेमेम ने विद्वा महिलाओं को हर महिने पेंशन की बात कही थी बेटियों को शादी में 51,000 रुपिया सोने का सिक्का ऐसे कितने ही वादे किये थे क्या ये सोने के सिक्के जो अलमारियों में से नोटों निकली उसमें दब गए है क्या गद्दे के नीचे से नोटे निकली क्या ये सोने के सिक्के उसमें पड़े थे क्या मैं जरा जार्खन की माताओ बेहनों को पूछना चाहता कितनी बेहनों के नियोजना का लाब बिला लेकिन अब फिर नए जूट नए वादे नए जलेबिया ये बांट लेग लिए निकले है जूट की दुकान अब बार बार नहीं सजेगी साथियों जार्खन का विकास आदिवासी समाज का कल्यान ये केवल भारतिय जनता पार्टी और एंडिये ही कर सकते हैं हमने जार्खन को विकास की मुक्यदारा से जोडने के लिए दिन रात काम किया है आज हमारी सरकार में आदिवासी समाज के गवरव को सही पहचान मिल रही है आप देखिए हमने देश में गड़ीप को मुफ्तिलाद देने के लिए आउश्मान योजना शुरू की ये योजना जार्खन की दर्ती से शुरू की गई हमने भगवान बिर्शा मुंडा की जन्म जहनती पर पीएम जन्मन योजना का शुपारम किया जो आदिवासी इलाके दसकों से विकास की मुख्यदारा से दूर थे जहां सड़क, पानी, बिजली जैसी मुल्बूत सुविदाय भई नहीं पहुची थी पीएम जन्मन योजना ऐसे सभी आदिवासी इलाकों को विकास की मुख्यदारा से जोड रही है आज लाखों जन्म जाती है परिवारों का जीवन बदल रहा है उन्हें जरूरी सुविदाय मिल रही है बहतर जीवन मिल रहा है आप बीजेपी के दस साल का रकॉर्ड देखिए हमने करोडों गरीबों को पक्के घर दिये अपने तीसरे कारकाल में हम तीन करोण नए पीएम आवाद बनाने वाले हैं हमने करोडों घरों तक पानी पहुचाया हमने गरीबों के लिए सवचालाई बनवाए हमने हर गरीब का जंदन खाता खुलवाया इसका सबसे बड़ा लाब किसे मिला हमारे वन्चित समाज को आदिवासी समाज को लेकिन इतने दसकों तक सरकारों ने क्या किया उन्होंने गरीबों को जीवन की जरुरतों से वन्चित रखा भायो बहनों कॉंग्रेस ने आदिवासी युवाओं को सिच्छा और रोजगार के अवसरों से भी बन्चित रखा आदिवासी इलाकों में अच्छे स्कूल तक नहीं खोले गए अब हमारी सरकार आदिवासी आबास आदिवाले ब्लोकों में एक लब्यम मोडल आदिवासी ये विद्धाले बना रही है देश भर में ऐसे 700 से ज़्यादा स्कूल बनाए जा रहे है आज 30 क्लास से ज़्यादा आदिवासी छात्र छात्राओं को स्कॉलर्शिप मिल रही है आदिवासी समाज के बच्चे भी डॉक्टर बने इंजीनियर बन रहे है इतने ही युवाओं को विद्धेश में पढ़ाई करने के लिए स्कॉलर्शिप दी जा रही है क्या ये काम हमारे पहले कभी कॉंग्रेस सरकार नहीं कर सकती थी कभी नहीं कुछ नहीं किया क्योंकि उनकी नियत में खोड थी भाई और बहनों कॉंग्रेस का चरित्र ही दलीत बंचीत आदिवासी विरोधी है इन्होंने ऐसी नित्या बनाई थी ऐसी सरकार चलाई थी कि S.C.S.T.O.B.C. के लोग आगे बढ़ने अपाए इसलिए कॉंग्रेस हमेशा S.C.S.T.O.B.C. के आरक्षन का विरोध करती रही है आज भी कॉंग्रेस आरक्षन को खत्म करने की बात कर रही है S.C.S.T.O.B.C. का आरक्षन चीड कर कॉंग्रेस अपने खास बोड़ बैंक को देना चाहती है अभी मैं जंग जाती है समू के मुख्याओं से मिला उनकी शिकायत थी कि उनके हके जो आरक्षन मिले हुए है वो औरों को बाड़ दिये जा रहे है लेकिन मैं आड़ दंके की चोट पर कह रहा हूँ जब तक B.J.P. है S.C.S.T.O.B.C. का आरक्षन को नहीं छिन सकता आरक्षन को केवल B.J.P. के कारण ही सुरक्षिता मिली हुई है साथियों जो कॉंग्रेस पार्टी देश के सबसे ब्रस्ट परिवार के सेवा में लगी हो जो J.M.M. बाले उसके पीशे चल रहे हो गाव गरीब के विकास के लिए उनसे चुटका रहा पाना बहुत जरूरिये तभी विकास संभव होने वाड़ा है इसके लिए साथ मिलकर कॉंग्रेस और J.M.M. के कुशासन से जार्खन को मुक्ति दिलानी है हमें साथ मिलकर जार्खन के उसकी कास यात्रा को पूरा करना है जिसकी शुरुआत भाजपा सरकार ने की थी मुझे विश्वास है आने वाले चुनाव इस दिशा में निर्णा एक साबित होंगे आज जो परिवर्तनी आत्रा यहां पूरी हुई है यह जार्खन के लिए नई सुभ़ की शुरुआत साबित होगी मैं आप सब से हमों रोज करता हूँ कि आप सब आने वाले दिनों में गर गर जाईए बीजेपी के संदेश को मेरी प्रार्षरा को जार्खन की जनता तक पहुंचाईए और हमारा ये की नारा है रोटी बेटी और माटी इसके लिए हम जार्खन में परिवर्तन लाके रहेंगे इसी आग्रह के साथ आप सभी का बहुत धन्यवाद मेरे साथ दोनों हाथ उपर करके पुरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद